तो ishq ho hi gya, भाग 5। अगली सुबह रविवार, राधा की नींद मंदिरों के शंखनाद से हुई। आज रविवार था, इसका मतलब आज अंतिम का दुकान बंद रहेगा। राधा सामने देखी तो अंतिम सोया हुआ था। उसके चेहरे पर थकान साफ झलक रही थी। राधा बड़े गौर से अंतिम के चेहरे को देख रही थी। जब ये बात उसे आभास हुआ तो वो अपने सिर पर हाथ मारे खुद से बोली, राधा ये क्या कर रही है? तुझे दूर रहना इससे, ताकि कोई और बातें ना बनाए। कहकर राधा उठी और अलमारी से अपने लिए कपड़े निकाल नहाने चली गई। कुछ देर में जब राधा नहा कर आई तो देखी अंतिम का बिस्तर उठ चुका था। राधा समझ गई वो बाहर गया है, तो वो जल्दी जल्दी तैयार होने लगी। तैयार के नाम पर वो बस बिंदी और काजल लगा चुकी थी, बस सिंदूर लगाना बाकी था, जिसे वो शीशे में देख लगा ही रही थी कि तब तक अंतिम कमरे में आ गया। राधा को सिंदूर लगाते देख अंतिम शांति से बाथरूम में चला गया और राधा सिंदूर लगाकर नीचे आ गई। दोनों के बीच में कोई बातें हो ही नहीं रही, लेकिन ऐसा ज़्यादा देर तक नहीं रुकने वाला था, क्योंकि कुछ देर में अंतिम भी नीचे ही आ गया। लेकिन तब तक सब नाश्ता कर चुके थे। अंतिम को देखते ही राम नरेश जी बाहर चले गए, जिससे अंतिम भी वापस अपने कमरे में जाने लगा। लेकिन सुधा जी उसे नाश्ता करने को कह दी। सभी नाश्ता कर चुके थे और ज़्यादा लोग खाली नहीं थे, तो सुधा जी राधा से ही कह दी अंतिम को नाश्ता परोसने के लिए। राधा अंतिम को नाश्ता देने गई तो देखी वो अकेली बरामदे में कुर्सी पर बैठा है। राधा सामने रखे टेबल पर नाश्ते की प्लेट रखती हुई बोली, नाश्ता कर लो। अंतिम चुपचाप प्लेट उठाया और खाने लगा। ना जाने क्यों वो चुपचाप खाते हुए किसी छोटे बच्चे सा मासूम लग रहा था राधा को। वो बड़ी गौर से देख रही थी अंतिम को। सांवला रंग, समान सी काली आंखें, हल्की दाढ़ी और मूछें देखकर बिल्कुल लग रहा था अंतिम अपने चेहरे को संवारना नहीं जानता था। बहरहाल उसे ज़रूरत भी नहीं थी। राधा अंतिम को देख ही रही थी, तभी अंतिम की नज़र जैसे ही राधा पर पड़ी, राधा हड़बड़ा गई और वहाँ से आकर वो रसोई में आ गई सबके पास। वहीं अपने पापा और बड़े पापा को घर से निकलते देख अच्छा मौका पाकर शुभ और शुभ्रा अंतिम के पास आकर बैठ उससे हंसते हुए बातें करने लगे। अंतिम तो बस हाँ या हम्म में जवाब दे रहा था। सारी बातें तो शुभ या शुभ्रा कर रहे थे।
देखो तो कितने प्यारे लग रहे हैं भाई बहन साथ में। चाची जी अंतिम की ओर देख बोली। राधा भी खिड़की से अंतिम को देखी, जो हँसते हुए सुब्रा के गाल खींच रहा था। लेकिन चाची, शुभ को तो मना किया है ना सभी अंतिम के पास जाने से, वरना वो भी पढ़ाई लिखाई छोड़ उल्टी दिशा में बह जाएगा। सुनंदा भाभी अंतिम की माँ की ओर देख चुटकी ली। सुधा जी निराश होकर सब्ज़ियाँ काटने दूसरी ओर चली गई। चाची सुनंदा को फटकार लगाई, बहू, लिहाज से रहा कर। और जाकर अपनी जेठानी सुधा जी के पास बैठ गई। दरअसल अंतिम की माँ और चाची एकदम बहनों जैसी थी। वहीं बड़ी माँ हमेशा से अपने पदवी के घमंड में चूर थी तो उन्हें अपने बेटे और बहू का ही लाभ हर जगह दिखता। राधा इन बातों को सुन थोड़ा हैरान हुई। वो ध्यान दी, घर में अभी तक कोई अंतिम का ज़िक्र भी नहीं किया नाश्ते के वक्त भी, और वो तो नाश्ता भी सबसे अलग कर रहा। क्यों वो सबके साथ नहीं रहता? ये सवाल राधा के मन में किसी कांटे की तरह चुभा। रसोई में भाभी और राधा ही थे तो राधा जल्दी से चावल दाल बनाकर खाली हो गई। सुनंदा भाभी गर्व से थी तो वो छोटे मोटे हाथ बटाने का काम ही कर रही थी। राधा रोटियाँ बनाने गई तो चाची आकर उसका हाथ पकड़ ली। नई बहू और इतना काम करेगी? तेरे माँ बाप बोलेंगे हमारी फूल सी बिटिया पर कितने जुल्म करती हैं तीनों सास। चाची जी की बात पर राधा मुस्कुरा दी। नहीं चाची जी, मुझे आदत है, राधा बोली। सुधा जी सब्ज़ी की थाली ले आती हुई बोली, हाँ आदत है तो कर लेना, जब हम बूढ़े हो जाएँगे। अभी तो हम सभी बहुएँ आधा आधा काम मिल बांट कर कर ही लेते हैं, ऐसे किसी के जिम्मे ज़्यादा काम नहीं पड़ता। हाँ देवरानी जी, जाइए देवर जी को देखिए, हो सकता है साथ रहे तो आप लोगों के रिश्ते में कोई सुधार आए। नकली हँसी के साथ, वैसे भी शादी की रात तो सब ठीक ही हो गया होगा, मर्दों का क्या है, औरत मिलते ही सब कुछ भूल जाते हैं। सुनंदा भाभी बड़े तंज भरे लहजे में बोली तो राधा के आंखों में आंसू भर आए और वो सीधे रसोई से निकल चली गई। बस पदवी से बड़ी बहू हूँ, लेकिन जुबान दिमाग जितनी छोटी रह गई। विशाखा चाची तमतमाते हुए बोली तो बड़ी माँ रसोई में आते हुए कही, क्यों री छोटी, मेरी बहू को डांट रही है? सुनंदा भाभी नाटक करते हुए सिर पकड़ी, रहने दीजिए माँ जी, अब सबकी चहेती बहू आ गई तो मुझे कौन प्यार देगा। वैसे भी चाची मुझे पसंद की थी ना अपने अंतिम के लिए, लेकिन मैं आपके बेटे को पसंद कर ली तो बुरा लगेगा ना, क्योंकि अंतिमवा से बड़े भी दो बेटे थे। तुम जाओ आराम करो बहू, छुटकी तो कुछ भी बोलती है। सुधा जी मामला संभालते हुए बोले, नहीं भाभी, यू आर रॉन्ग, मेरे अर्थ भैया आपको रिजेक्ट किए थे। शुभ जो रसोई में पानी लेने आया था, सबकी बात सुन अपने चश्मे को ठीक करता हुआ बोला और बड़ी माँ को साइड कर एक गिलास पानी लिए चला गया।
सुनंदा भाभी गुस्से में पैर पटकते हुए रसोई से बाहर चली गई। उनके पीछे उन्हें मनाने उनकी सास बड़ी माँ तुलसी जी भी भागी। विशाखा चाची ज़ोर से हँसी और सुधा जी के हाथों से सब्ज़ी लेकर छौंक लगाने लगी। छोटी, तू काहे बोलती है ऐसा? एक तो शुभ भी कम नहीं, ये सब अंतिमुआ की संगत के कारण हो रहा। क्यों दीदी, इस संसार में जो हो रहा है मेरे अंतिम की वजह से? गंगा जी में बाढ़ आई तो मेरे बेटे की गलती? आप लोग मेरे हंसते खेलते बच्चे को कितना गुमसुम बना दिए, मैं जानती हूँ। सिसकियाँ भरती हुई, अकेला हो गया है, एक उम्मीद राधा ही बची है जो उसे समझेगी। इधर राधा कमरे में आकर बिस्तर पर तकिए और चादर उठा गुस्से में इधर उधर फेंकने लगी। रसोई में जो जो बातें हुई उसके दिल को कचोट रही थी। गुस्सा और दुख परवान चढ़ रहा था उसके। वो अपने बालों को खोल गहनों को उतार फेंकने लगे। झुमके अलमारी के पास तो हार वहीं कहीं बिस्तर के पास गिरा था। क्यों हो रहा है ये सब मेरे साथ? उसके हाथ अचानक से मंगलसूत्र पर पड़े, जिसे वो निकाल फेंकने वाली थी, लेकिन दरवाजे पर खड़े अंतिम को देख रुक गई। राधा को रुका देख अंतिम अंदर आया और धीरे से बोल पड़ा, आपकी मर्जी है, चाहे तो पहने या उतार कर फेंक दें। अंतिम मंगलसूत्र की बात कर रहा था, ये बात राधा समझ चुकी थी। कहना आसान है अंतिम, तुम्हें क्या पता कितना कुछ सह रही मैं। तुम तो बस ब्याह कर ले आए, लेकिन रोज़ मुझे ताने मिलते हैं। जानते हो लोग क्या क्या बोलते हैं हमारे बारे में? किसी से भी नज़रें मिलाऊं तो लगता है सामने वाला यही कह रहा है, अपने दीवर के साथ गुलछर्रे उड़ा रही। कहते कहते राधा की नम आँखों में छिपे आँसू बाहर गालों पर लुढ़क आए। अंतिम बिना किसी भाव के राधा की ओर देख रहा था। उसके चेहरे की खामोशी ऐसी थी मानो किसी ने उसके चेहरे के सारे रंग छीन लिए हों। नहीं, तुम्हें कैसे पता होगा? तुम तो खुश हो अपने परिवार के बीच, सेल्फ डिपेंडेंट हो, लेकिन मैं, मेरी खुशियाँ का क्या? तुम्हें चाहे जितना दूर रहूँ, लोगों के दिमाग में बस वही सब बातें ही आती हैं हमारे लिए। तुम्हें अब भी देवर और मुझे भाभी के नज़रिए से देख बातें करते हैं लोग। तो क्या चाहती हैं आप? अंतिम राधा की आंखों में देखते हुए सवाल किया। बस हम जितने दूर रहे उतना अच्छा, राधा रोती हुई बोली। अंतिम उसकी ओर देखा, हम चाहे जितनी दूर रहे ये नहीं बदल जाएगा कि हम पति पत्नी हैं। और रही बात दुनिया की, तो आप कुछ भी करेंगी लोग बोलेंगे ही राधा जी, आप भी नज़रअंदाज करना सीख लीजिए।
राधा गुस्से में लगभग चीखी हाँ नज़रअंदाज करें, जैसे तुम पूरे परिवार को करते हो, बस खुद में मस्त रहना, यही ना आता है। मैं तुम्हारी जितनी महान नहीं अंतिम। बौखलाकर अंतिम की ओर देख। एक काम करो, सच में पत्नी बना ही लो मुझे, तब लोगों के ताने और बातें पर गुस्सा तो नहीं आएगा, ये सोच के चलो, जो वो लोग सोचते हैं हमारे बीच हो चुका है। अंतिम अब भी बिना कोई जवाब दिए खामोशी से राधा की ओर देख रहा था। उसके खामोशी राधा की झुंझलाहट को और बढ़ा दी। तुम्हें सच में किसी से फ़र्क नहीं पड़ता? राधा अपने सिर को पकड़े पूछी। नहीं, शायद हमसे किसी को फ़र्क नहीं पड़ता। आप भी शांत रहिए राधा जी, कुछ दिनों में लोग आपको भी भूल जाएँगे। अंतिम अपना फ़ोन उठाया और कमरे से बाहर निकल गया। राधा गुस्से में ज़मीन पर पड़े तकिए को पैर से मारी, जो दरवाजे पर लगा, लेकिन तभी कोई दरवाज़ा खुला और अंदर आया। राधा देखी तो शुभ खड़ा था। हेलो हेलो हेलो, मैं pragya mishra श्रेया आप लोग के सामने फिर से हाजिर हूँ। कहानी पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले भाग के साथ।